पूरी तो आप सभी ने बहुत बार बनाई होगी और खाई भी होगी, लेकिन आज हम आपके साथ बिल्कुल अलग तरह की पूरी लेकर आए हैं। इसे हम बिल्कुल अलग ढंग से बनाएँगे। ये जो पूरियाँ बनेंगी बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बनेंगी। इसे आप बिना दाल या सब्जी के भी खा सकते हैं। इसे आप कैसे बनाएँगे तो उसका तरीका मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। यहाँ पे हमने सूजी ली है। ये पूरियाँ हमारी सूजी से बनेंगी, तो यहाँ पे एक कप हमने सूजी का ले लिया है। सूजी को आप छान कर लीजिएगा और ये जो नॉर्मल सूजी घर पे होती है रवा, वही वाला हमने यूज़ किया है। अब इसके अंदर हम आधा कप पहले गर्म पानी का डालेंगे और मिक्स करके रख देंगे इसको अच्छी तरह, जब तक ये सूजी हमारी अच्छी तरह फूल जाएगी। आपने इसे अच्छी तरह मिक्स कर देना है। सूजी सूखी बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए। ये हमारी सूजी भीग गई है और इसे हम ढक कर रख देते हैं पाँच से सात मिनट के लिए, ताकि ये अच्छी से फूल जाए। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो ज़्यादा टाइम रख सकते हैं। तो 10 मिनट हो गए हैं इसको सूजी को रखे हुए, तो ये काफ़ी अच्छी फूल गई है और इसमें जो पानी था वो भी इसने एब्जॉर्ब कर लिया है। मैं इसको टच करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी थिक हो गई है। पहले ये थोड़ी जैसे लिक्विड में लग रही थी। इसको हमने नीड कर लेना है। इसे आप दो से तीन मिनट अच्छी तरह नीड कर लीजिए ताकि इसमें थोड़ी स्ट्रेचिंग सी आ जाए। अब इसके अंदर काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट हमने डालने हैं, वो आप ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मैश किए हुए आलू डालेंगे। यहाँ पे मैंने तीन आलू को अच्छी तरह ग्रेट कर लिया है और इसके अंदर लम्प्स बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। आलू को आपने अच्छी तरह ग्रेट करना है। अगर मैश कर रहे हो तो प्रॉपरली कीजिएगा, अगर लम्प्स ना रहें बिल्कुल। यहाँ पे हमने आधा चम्मच अजवाइन का डाल देना है। जो पूरी होती है उसके अंदर अजवाइन का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे चिली फ्लेक्स डाल देंगे टेस्ट के लिए। अगर आपने कोई सब्जी नहीं भी बनाई है तो आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं। यहाँ पे नमक डाल देते हैं आधा चम्मच। और अब हम इसके अंदर डालेंगे धनिया पाउडर, ये भी मैंने आधा चम्मच डाला है। और अब इसके अंदर कटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए। हरा धनिया आपने बिल्कुल फाइनली चॉप करके डालना है, क्योंकि इसमें डंठल नहीं होने चाहिए। अगर डंठल होंगे तो पूरियाँ आपकी फूलेंगी नहीं। अब इस सभी मिक्सचर को आपने अच्छी तरह बाइंड कर लेना है आपस में। जो सूजी है वो आलू के साथ अच्छी तरह मिक्स हो जानी चाहिए। तो यहाँ पे हमने एक कप गेहूँ का आटा लिया है। इसको हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। जैसे मैंने अभी थोड़ा सा डाल दिया है, थोड़ा सा बाद में डालते हैं। एक कप सूजी के अंदर एक कप गेहूँ का आटा हमारा लग जाएगा। बाकी डिपेंड करता है वो आलू की क्वालिटी पे कि अगर आलू में पानी ज़्यादा है तो आटा थोड़ा सा ज़्यादा लग सकता है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा-थोड़ा आटा डाल रही हूँ और इसे नीड कर रही हूँ। तो लीजिए, एक कप गेहूँ के आटे में ये डो हमारा अच्छी तरह बन गया है। अब इसके अंदर मैं दो चम्मच ऑयल के डाल देती हूँ। दो चम्मच ऑयल डाल के आपने अच्छी तरह इसको गूंथ लेना है। इसमें लम्प्स वगैरह बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए और आप इसे सॉफ्ट नीड करके रख लें दो तीन मिनट के लिए। अगर टाइम नहीं है रखने का तो ज़रूरी नहीं है, इसे आप साथ के साथ भी बना सकते हैं।
तो लीजिए, बहुत ही बढ़िया सा हमारा सेमी टाइट डो आटा हमारा ये लग गया है। इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक के रख देते हैं और अब इसके पेड़े बना लेंगे। तो देखिए, मैं नॉर्मल पेड़े बना रही हूँ, जैसे हम नॉर्मल पूड़ी के पेड़े बनाते हैं वैसे ही हमने इसके पेड़े बना लेने हैं। इस तरह सभी पेड़े बनाकर एक साइड पे रख लीजिए और इसे किसी भी गीले कपड़े से ढक दीजिए ताकि इसके ऊपर जो पपड़ी सी आ जाती है वो बिल्कुल ना आए। तो इस तरह पहले हमने पेड़े बना लिए हैं, सारे ढक के रख दिए हैं। अब हमने चकले के ऊपर हल्का सा ऑयल लगाया है और इस पूड़ी को हम इस तरह बेल लेते हैं। इसको हमने पतला बेल लिया है, मोटा बिल्कुल नहीं रखना है। जितनी क्रिस्पी पूड़ी आप बनाएँगे, पतली बनाएँगे तभी क्रिस्पी बनेगी। तो ये देखिए पूड़ी हमने इस तरह बेल ली है। इसी तरह हमने सारी पूड़ियाँ अपनी बेल लेनी है। बेल के पहले आप प्लेट में रख लीजिए, फिर हम इन्हें फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए ऑयल हमने मीडियम फ्लेम पे गर्म रखा है, हाई पे ना रखें। अगर हाई पे रखेंगे तो ऑयल हमारा एकदम से गर्म होगा और पूड़ी फटाफट से डार्क हो जाएगी। हमने इसको क्रिस्पी करना है, एकदम से नहीं पकाना है। धीरे धीरे करते हुए हमने इसको पलटी करते हुए इसको अच्छी तरह क्रिस्प कर लेना है और ये पूड़ी इस तरह देखिए कितनी अच्छी परफेक्ट सी फूल कर रेडी हो गई है। कलर देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है इसका। इसी तरह हमने अपनी सारी पूड़ियाँ बना लेनी है और जो नॉर्मल पूड़ी होती है आटे की या फिर मैदे की, उससे ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और सूजी होने की वजह से ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी बनती है। तो इस तरह मैं सारी पूड़ियाँ बना लेती हूँ। इसे आप आलू की सब्ज़ी के साथ सर्व करें, चने की सब्ज़ी के साथ सर्व करें तो ये बहुत ज़्यादा आपको टेस्टी लगेगी। मैंने आज आलू की सब्ज़ी के साथ इसको बनाया है। तो इसी तरह आपने मीडियम से हाई फ्लेम पे इसको ऐसे फुला फुला कर सेकना है। जब ये पूड़ी अच्छी तरह फूल जाए तब आप फ्लेम को हल्का सा कम कर सकते हैं। तो इसे भी हमने ऐसे ही फ्राई कर लेना है और जितनी भी पूड़ियाँ आपने बनानी है ऐसे ही बना लीजिए। अगर आपका डो बच जाता है तो आप इसे रख सकते हैं एक से दो दिन के लिए, कोई टेंशन नहीं है। और जब आपको खानी हो तब आप इसे फ्राई कर लीजिए। तो लीजिए ये पूड़ी भी हमारी बनकर तैयार हो गई है और मैंने सारी पूड़ियाँ अपनी बना ली हैं। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया ये पूड़ियाँ बनकर तैयार हुई हैं। हम आपको तोड़कर भी दिखाएँगे। ऊपर से ये बिल्कुल क्रिस्पी हैं, लेकिन अगर आप इसे खाओगे तो ये बिल्कुल माउथ मेल्टिंग है आलू की वजह से। देखिए ये पूड़ी हमारी रेडी है। हम इसे तोड़ेंगे, एक बाइट आपके लिए होगा और आप इसे बनाइए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा है हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जो लोग नए आए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें और आप इसी तरह बने रहें। Thank you for watching.